अस्सलाम वालेकुम क्लास। तो लास्ट टाइम हमने स्टैक का टॉपिक स्टार्ट किया था और हमने इसमें स्टैक की बेसिक्स कवर की थी। हमने इसमें स्टैक से रिलेटेड ऑपरेशंस कवर किए थे, पुश एंड पॉप के एल्गोरिथम हमने डिस्कस कर लिए थे। ठीक है, हमारे पास टू मोर लेक्चर्स हैं स्टैक के टॉपिक पे, जिसमें से एक तो एप्लीकेशन से रिलेटेड है, वो हम नेक्स्ट टाइम करेंगे। आज जो हम टॉपिक कवर करने वाले हैं उसमें हम Recursion का टॉपिक है, इसमें एक सब टॉपिक वो कवर करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं Recursion। Recursion से आप लोग ऑलरेडी फेमिलियर हैं, ठीक है। प्रीवियसली आपने प्रोग्रामिंग के कोर्स में Recursion देखी क्या होती है। आज हम इस पर थोड़ी सी थेरेटिकल बात कर लेंगे और कुछ पुरानी एग्जांपल्स और एक नई एग्जांपल को भी डिस्कस कर लेंगे from algorithm and data structure view point. ठीक है, तो Recursion क्या होता है, इससे आप ऑलरेडी फेमिलियर हैं कि जब फंक्शन का एक बिहेवियर है कि जब फंक्शन अपने ही जैसे नाम या यूं कह लें कि अपने आप को ही कॉल करे, ठीक है, लेकिन एग्जैक्टली जब वो कॉल होती है तो वो कॉल अपने आप को नहीं करता बल्कि अपनी एक कॉपी को कॉल करता है। ठीक है, function calling its copy called Recursion। ठीक है, कॉपी क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आप एक ही वक्त में रैम के अंदर मल्टीपल कॉपीज बना सकते हैं सेम फंक्शन की, और एक कॉपी दूसरी कॉपी को जब कॉल करती है तो वो कहलाता है Recursion। ठीक है, लेकिन सिंपल वर्ड में हाई लेवल पे जो डेफिनेशन आपको सुनने को मिलती है वो होती है Recursion means function calling itself. ठीक है, to achieve some task. Definitely मुझे कोई टास्क अचीव करना होता है तो मैं Recursion को इम्प्लीमेंट करता हूँ। लास्ट चैप्टर में भी हमने एक एग्जांपल देखी थी, क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम हमने देखा था, तो हमने देखा था कि उसमें क्विक सॉर्ट का जो ओवरऑल सॉर्टिंग बिहेवियर अचीव करने के लिए हम क्या कर रहे थे कि रिकर्सिवली जो थे अपने एरे को पार्टीशन करते जा रहे थे और उस पर रिकर्सिव सॉर्टिंग अप्लाई करते जा रहे थे, तो वही बिहेवियर बार बार रिपीट हो रहा था सब एरेज पे। तो वहां हमने देखा कि क्विक सॉर्ट के एल्गोरिथम को Recursion की जरूरत पड़ती है। ठीक है, तो Recursion होता क्या है एक्चुअली, अगर Recursion को डिवाइड किया जाए तो Recursion का जो प्रोसीजर है उसमें तीन पार्ट्स होते हैं आपके पास। एक पार्ट कहलाता है प्रोलॉग, सेकंड पार्ट कहलाता है बॉडी और लास्ट पार्ट कहलाता है एपीलॉग। ठीक है, जस्ट फैंसी नेम्स हैं, लेकिन बात इसमें क्या हो रही है वो बता देता हूँ। बहुत सिंपल से इसमें काम हो रहा होता है। प्रोलॉग का पार्ट क्या कर रहा होता है कि एक्चुअली जब मैं फंक्शन को पहली दफ़ा कॉल करता हूँ, ठीक है, तो फंक्शन को जब मैं पहली दफ़ा कॉल करता हूँ तो बैकग्राउंड में क्या होता है, उस फंक्शन के सारे पैरामीटर्स, लोकल वेरिएबल और उसका एड्रेस, यानी जहाँ पे अभी मेरा प्रोसेसर करंटली एग्जीक्यूशन कर रहा था वो एड्रेस सेव हो जाता है। ठीक है, प्रोलॉग का पार्ट में ये सब सेव हो जाता है और फिर मैं फंक्शन कॉल जंप आती है तो जंप करके एक नए फंक्शन की तरफ चला जाता हूँ।
राइट। और सेकंड पार्ट को कहा जा रहा है बॉडी, और बॉडी में क्या होता है कि बॉडी में दो केसेस होते हैं हमेशा, ठीक है। Recursion में हमने ये बात देखी थी कि Recursion में if statement मौजूद होता है, क्योंकि if statement नहीं होगा तो वो फंक्शन कभी टर्मिनेट नहीं होगा और पॉसिबिलिटी है कि वो इन्फिनिटी तक चलता रहे। तो ये रोकने के लिए इसके इन्फिनिटी तक हमारा फंक्शन रन ना हो तो हमेशा मेरे पास दो अल्टरनेटिव होते हैं बॉडी के, ठीक है। तो if the base criteria has been reach, base criteria यानी कि इवेंचुअली जो है कंक्लूजन आ गया है, तो मैं क्या करता हूँ कि अपने फाइनल रिजल्ट की तरफ चला जाता हूँ, यानी नीचे जो आप देख रहे हैं एपिलॉग में मैं वहाँ चला जाता हूँ। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो मैं पार्शियल कंप्यूटेशन करता हूँ और फंक्शन को दोबारा से कॉल कर देता हूँ विथ न्यू डेटा सेट, ठीक है, new value of data. Previously data की वैल्यू कुछ और थी, मैंने पार्शियल कंप्यूटेशन की और फिर से नए डेटा के साथ वही फंक्शन दोबारा से कॉल कर दिया तो Recursion हो जाता है। ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये साइड पे आपके ऐसे एक ब्लॉक डायग्राम मौजूद है। तो अगर डिसीजन आ गया है, ठीक है, यहाँ पे, तो ठीक है, आप यहाँ से डायरेक्टली मूव करते हुए फाइनल कंप्यूटेशन यहाँ चले जाए। लेकिन अगर नहीं आया है तो आप कुछ काम करते हैं, ठीक है, अपडेट करते हैं वैल्यूज़ को और फिर दोबारा से फंक्शन को कॉल कर देते हैं और फंक्शन दोबारा से घूमकर कहाँ चला जाता है, इसी स्टेज पर आ जाता है और चेक करता है कि भाई डिसीजन क्या है। डिसीजन अगर फिर वही बात है कंप्लीट हो चुका है तो डन, नहीं होता तो ये बिहेवियर रिपीट होता रहता है, ये साइकिल यहाँ से यहाँ चलती रहती है इस तरीके से। तो इस साइकिल में फंसा रहता है जब तक कि मेरा रिजल्ट जनरेट ना हो जाए, ठीक है। तो बॉडी में दो पॉसिबिलिटीज होती हैं, कंक्लूजन ड्राइव हो गया तो स्टॉप नहीं हुआ है तो एक लूप में फंसा रहता है और वो लूप है ये यहाँ से यहाँ वाली, ये कंटिन्यूसली इस लूप के अंदर घूमता रहेगा विथ डेफिनेटली फंक्शन को दोबारा से कॉल कर देता है नए डेटा के साथ, फंक्शन को फिर दोबारा कॉल कर देता है नए डेटा। अभी आगे हम एग्जांपल देखेंगे कि डेटा चेंज कहाँ हो रहा होता है। और फिर फाइनली जब ये कंप्यूटेशन एंड होती है तो ये आ जाता है एपिलॉग वाले पार्ट में। और एपिलॉग वाले पार्ट में क्या हो रहा होता है कि रिस्टोर करना है वो सब कुछ जो आपने प्रोलॉग में सेव किया था, ठीक है। यानी अब आपने रिकर्सिव फंक्शन ने अपना काम कर लिया, अब आपको जाहिर सी बात है सेम मेन फंक्शन में आना है और अपने एग्जीक्यूशन को रिज्यूम करना है वहीं से जहाँ पे आपने छोड़ा। तो रिज्यूम करने के लिए क्या है कि आप वो सारा डेटा या वो कंप्यूटेशन जो आप कर चुके थे, वेरिएबल्स पैरामीटर्स आपने जो सेव किए थे उसको रिट्रीव करना है वापस। तो restore the most recently save, यहाँ पे लफ्ज क्या यूज हुआ है, most recently saved parameters, local variable and return address. तो आपको ये पता लगता है कि वो एड्रेस, वो सारा डेटा जो मेरे लिए रेलेवेंट था जब मैं काम कर रहा था वो मुझे दोबारा से चाहिए, तो मुझे वापस उसको रिट्रीव करना पड़ता है to resume the execution in correct order ठीक है? ऑर्डर जो है ख़राब ना हो, इसलिए मैं सबसे पहले जो वहाँ से पिक करता हूँ वो कौन सा डेटा होता है? रिसेंटली स्टोर ठीक है? There can be many instances of data saves यानी मल्टीपल डेटा सेव्स हुए में लेकिन मुझे हमेशा जो पिक करना होता है वो होता है मोस्ट रिसेंट वन जब भी मैं जाता हूँ रिटर्न होता हूँ तो रिसेंट वन पिक करता हूँ। तो एक्चुअली रिसेंट वन क्यों पिक करता हूँ? क्योंकि जो ये जो मैंने बताया कि डेटा सेव हो रहा है और डेटा रिट्रीव हो रहा है, ये ज़ाहिर सी बात है मेमोरी में सेव हो रहा होगा। सेव कहाँ होती हैं चीज़ें? मेमोरी में। लेकिन वो मेमोरी मेरे पास एक स्पेशल टाइप ऑफ़ मेमोरी होती है और उस मेमोरी को मैं कहता हूँ स्टैक। और जब मैं उस मेमोरी को स्टैक कह देता हूँ तो सब कुछ अंडरस्टूड सी बात हो जाती है कि स्टैक का एक बिहेवियर है, उसमें जब डेटा इंसर्ट किया जाता है तो टॉप से किया जाता है और जब उसमें से डेटा रिमूव किया जाता है तो भी टॉप से किया जाता है। हेंस यहाँ पे इसी वजह से वर्ड यूज़ हुआ रिसेंटली सेव। तो जो ऑर्डर होता है वो रिवर्स ऑर्डर में रिट्रीव होता है। तो फ़ंक्शन कॉल में अगर जो फ़ंक्शन पहले स्टोर हुआ है वो बाद में रिट्रीव होगा और जो लास्ट में स्टोर हुआ है जिसका एड्रेस वो पहले रिट्रीव होगा। क्योंकि जब फ़ंक्शन कॉल करता हूँ तो सॉर्ट ऑफ़ मेरे पास चेन बनती जाती है और उस चेन को जब मैं अनरिवल करता हूँ यानी वापस आ रहा होता हूँ तो उसमें क्या होता है कि रिवर्स ऑर्डर में आता तो it means जो प्रोलॉग में जो है मैं स्टैक यूज़ हो रही होती है बैकग्राउंड में तो मैं क्या करता हूँ, कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करता हूँ, पुश और एपिलॉग में मैं पॉप का ऑपरेशन परफॉर्म करता हूँ बैकग्राउंड में स्टैक। ठीक है, तो it means जब हम Recursion पढ़ रहे थे प्रोग्रामिंग में या फ़ंक्शन कॉल भी पढ़ रहे थे, फ़ंक्शन है Recursion भी एक बिहेवियर है जो फ़ंक्शंस का ही है, तो फ़ंक्शंस जब भी कॉल होते हैं तो हमारे पास बैकग्राउंड में स्टैक यूज हो रहा होता है, सिस्टम स्टैक कहलाता है। ठीक है, तो स्टैक हम नादानिस्ता कह सकते हैं कि ये अनजाने में बैकग्राउंड में यूज करते आ रहे हैं। ठीक है, आज आपको ये बात पता लग गई कि फ़ंक्शन कॉल में बैकग्राउंड में क्या यूज होता है, स्टैक। और स्टैक ही की वजह से पॉसिबल होता है कि मैं मल्टीपल फ़ंक्शन में काम कर पाता हूँ इन करेक्ट ऑर्डर और मेरा डेटा मिक्स भी नहीं होता और मेरा प्रोग्राम सही ऑर्डर में एग्जीक्यूट होता है, सब फ़ंक्शन बिल्कुल सही ऑर्डर में एग्जीक्यूट होते हैं। क्योंकि जब भी मैं फ़ंक्शन कॉल करता हूँ तो वो सारा डेटा मैं कहाँ पे पुश कर देता हूँ, स्टैक में। और जब मेरा फ़ंक्शन सब फ़ंक्शन एंड होता है तो वही सब डेटा मैं कहाँ से पॉप कर लेता हूँ, स्टैक से। और definitely there can be multiple level of function call. एक फ़ंक्शन ने बी फ़ंक्शन को कॉल किया, बी फ़ंक्शन ने सी को कॉल किया, सी ने डी को कॉल कर दिया। तो जब मेरा डी एंड होगा तो मुझे वापस कहाँ आना चाहिए, रिपोर्ट बैक टू सी। और जब सी एंड हो जाएगा तो C must report back to B, और जब बी एंड हो जाएगा तो it must be report back to A. Order ये है सीक्वेंस। ठीक है, तो ये सीक्वेंस मेंटेन इसी वजह से हो पाती है कि मैं ये सब काम स्टैक में कर रहा हूँ। तो जब मैं स्टैक के टॉप पे जाता हूँ तो मुझे जो रिसेंट एड्रेस मिलता है वो डेफिनेटली उससे जस्ट प्रीवियस वाले का मिलता है। फिर दोबारा जाता हूँ तो उससे प्रीवियस वाले का मिलता है, फिर दोबारा जाता हूँ तो उससे प्रीवियस। तो इस तरीके से स्टैक का जो बिहेवियर है वो ऑटोमेटिकली फ़ंक्शन कॉल्स और रिटर्न को पॉसिबल बनाता है। तो ये लीफो का बिहेवियर जो है इसी वजह से मेरी फ़ंक्शन कॉल सही ऑर्डर में एग्जीक्यूट हो पाती।
और Recursion भी डेफिनेटली एक स्पेशल केस है फ़ंक्शन कॉल का। तो यहाँ पे Recursion को रिविजिट करने की वजह क्या है? यहाँ पे रिविजिट करने की वजह यह है कि यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू आपको बात क्लियर करनी है। ठीक है, Recursions के बारे में आपको वही पता है कि ये last in first out definitely behaviour है इसका भी, क्योंकि बैकग्राउंड में स्टैक है। और यहाँ पे वही सारी बात बताई हुई है कि जो भी मैंने आपको बताया कि डेटा आपका स्टोर हो जाता है स्टैक में। When a function calls other function, the current contents i variable of the current function are pushed onto the stack with the address of the instruction just next to the call instruction. This, uh, this is done so after the execution of called function, the compiler can backtrack, ठीक है, वापस आ सके उस पाथ पे जहाँ पे वो छोड़ के गया। तो ये सब बातें ऑलरेडी मैंने आपको थ्योरी की अभी पिछली स्लाइड में बता दी। ठीक है, since each function run in its own environment or context context it become possible for a function to call itself. अब ये वो वाली बात आ गई क्योंकि फंक्शन, हर फंक्शन अपने कॉन्टेक्स्ट में रन होता है, ठीक है, इसीलिए पॉसिबल है कि मैं एक फंक्शन की मल्टीपल कॉपीज क्रिएट कर सकता हूँ। वो अलग मेमोरी स्पेस में रन हो रहा होगा, दूसरा कॉपी दूसरे मेमोरी स्पेस में, तीसरी कॉपी तीसरे स्पेस में रन हो रही होगी। ठीक है, तो इसी वजह से पॉसिबल है कि मैं कॉपी ए जो है सेम फंक्शन की कॉपी बी को कॉल कर सकती है, और कॉपी बी नहीं यानी कि कॉपी वन कॉपी टू को कॉल कर सकती है, और कॉपी टू कॉपी थ्री को चाहे तो कॉल कर सकती है, क्योंकि सबकी जो है रैम के अलग अलग स्पेस स्टोरेज लोकेशंस पे ये मौजूद है। तो हेंस इट इज पॉसिबल कि मैं Recursion कर सकता हूँ क्योंकि कॉपीज हैं, मल्टीपल कॉपीज, एक ही होता तो पॉसिबल ना होता। This capability is extremely useful and extensively used because many problems are elegantly specified or solved in a recursive way. जैसे कि मैंने बताया कि क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम का बिहेवियर बाय डिफॉल्ट ही है क्या रिकर्सिव इन नेचर। उस एल्गोरिथम को आप विदाउट Recursion चलें कोशिश कीजिएगा इंप्लीमेंट करें और देखिएगा कि वो इम्प्लीमेंटेशन रिलेटिवली अगर हो जाती है तो कॉम्प्लेक्स होगी, और बाज़ औक़ात कुछ सिचुएशन ऐसी होती हैं वहाँ पे रिकर्सिव सोल्यूशन के अलावा दूसरा सोल्यूशन पॉसिबल ही नहीं होता। ठीक है, अगर होता है तो मुश्किल हो जाता है, तो वहाँ पे बेस्ट सिचुएशन या केस क्या होता है कि मैं उसे रिकर्सिवली इंप्लीमेंट करूँ। और यहाँ पे यही बता रहे हैं कि this stack is the region of main memory within which program temporarily stores data as they execute. ठीक, तो ये हो गया सारा बैकग्राउंड अबाउट स्टैक और कैसे स्टैक यूज होती है बैकग्राउंड में, फंक्शन कॉल में और Recursion में इन पर्टिकुलर। तो Recursion की बाकी डेप्थ में नहीं जाऊंगा, हम कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं जिनसे बात मजीद क्लियर हो जाएगी कि Recursion क्या होती है। तो एग्जांपल्स ऑफ Recursion में हमारे पास पहली एग्जांपल वही है जो हमने आपने देखी होगी प्रोग्रामिंग के कोर्स में, फैक्टोरियल की एग्जांपल को सॉल्व करना यूजिंग Recursion। ठीक है, तो ये यहाँ पे सामने लेफ्ट पे आपके साथ एल्गोरिथम गिवन है और राइट पे उसका फ्लो चार्ट गिवन है। तो बड़ा सिंपल सा एल्गोरिथम होता है इसका कि भाई अगर एन की वैल्यू चेक करता हूँ मैं कि ग्रेटर देन वन है तो मैं कर लेता हूँ simply n multiply by factorial of n minus one. ठीक है, बिल्कुल वैसे ही कि मैं अगर मैं आपको ये फॉर्मूला बताऊँ कि इसे मैं यहाँ पे करना चाह रहा हूँ फाइव फैक्टोरियल, तो फाइव फैक्टोरियल एक्चुअली क्या होता है, फाइव मल्टीप्लाई बाय मैं कह सकता हूँ फोर फैक्टोरियल। ठीक है, तो ये लाइन बिल्कुल ऐसे ही लिखी हुई है कि फाइव फैक्टोरियल कैलकुलेट करने के लिए मैं सिंपली क्या कर रहा हूँ, फाइव को मल्टीप्लाई कर देता हूँ फोर फैक्टोरियल से, यानी अगर एन मेरा फाइव है तो n minus one will be my four. तो इस तरीके से मैं कर सकता हूँ। और फिर जब ये फंक्शन दोबारा कॉल होता है, फोर फैक्टोरियल कैलकुलेट करने जाता है, तो four factorial equals to four multiply by मैं कह सकता हूँ थ्री फैक्टोरियल। फिर इसी तरह जब मैं थ्री फैक्टोरियल कैलकुलेट करना चाहता हूँ तो मैं कहता हूँ कि three factorial equals to three multiply by multiply by two factorial. और जब मैं टू फैक्टोरियल कैलकुलेट करना चाहता हूँ तो मैं कहता हूँ कि it is equivalent to two multiply by one factorial. और जब मैं वन फैक्टोरियल पे आता हूँ तो इस फंक्शन में अगर आप देखें वन फैक्टोरियल is simply one, तो उस केस में मैं वन रिटर्न कर दूँ। तो इस तरीके से मेरा जो है ये अगर मैं रिवर्स सब्सटीट्यूशन करूँ तो वन फैक्टोरियल की जगह मैं वन प्लेस कर दूँ और टू फैक्टोरियल की जगह जो भी इसका रिजल्ट बने वो प्लेस कर दूँ। तो इस तरीके से मैं इसको रिवर्स इंजीनियरिंग करता हुआ सॉल्व कर सकता हूँ। It's like कि मैं अगर आपको रिवर्स करके बताऊँ इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल को तो आप देखें कि अगर मैं इसको यहाँ से सॉल्व करना चाह रहा हूँ, यहाँ पे और मैं रिवर्स में सॉल्व, तो इसका रिजल्ट है वन, वन फैक्टोरियल को अगर मैं यहाँ प्लेस कर देता हूँ टू फैक्टोरियल की जगह तो इट इज इक्विवेलेंट टू, यानी टू फैक्टोरियल इक्वल्स टू बन जाएगा two multiply by one and that is equivalent to three, sorry that is equivalent to two. और फिर जाहिर सी बात है थ्री फैक्टोरियल की जब मैं बात करूंगा तो three factorial equals to three multiply by two factorial होता है, तो टू फैक्टोरियल का रिजल्ट मेरे पास आया हुआ है टू, तो मैं इसको सब्सटीट्यूट कर दूं तो इसका रिजल्ट बन जाता है सिक्स। और इसी तरह जब मैं फोर फैक्टोरियल पे जाता हूँ तो four factorial equals to four multiply by three factorial होता है, तो थ्री फैक्टोरियल की जगह मैं अगर इसकी वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देता हूँ तो ये हो जाती है six, that is equivalent to twenty four.
और फिर जब मैं फाइनली फाइव फैक्टोरियल की बात करता हूँ तो फाइव फैक्टोरियल इक्वल्स टू होता है मेरे पास five multiply by four factorial four factorial की जगह मैं सब्सटीट्यूट कर देता हूँ उसका रिजल्ट, तो that is equal to one. तो इस तरीके से रिवर्स ऑर्डर में आपने देखा, मैंने जब इसके अंदर वैल्यू सब्सटीट्यूट करी तो रिवर्स ऑर्डर में सब्सटीट्यूट करी, क्योंकि Recursion बिल्कुल ऐसे ही काम करता है, पहले फॉरवर्ड आता है और फिर सबसे आखिर में बेस केस ट्रू होता है तो वो रिवर्स होना शुरू होता है। पहले लास्ट वाली फाइनल होती है वैल्यू, फिर वो सेकंड लास्ट पे जाता है, फिर थर्ड लास्ट पे, and so on, reverse order में आते आते फाइनली मेन पे पहुंच जाता है। तो आपने देखा ये बिहेवियर है लास्ट इन फर्स्ट आउट। मैंने यहाँ पे पहले जो कॉल की थी वो सबसे लास्ट में सॉल्व हुई है, ये वाली सबसे पहली कॉल थी, इसके बाद वाली कॉल थी और ये लास्ट कॉल थी। तो लास्ट कॉल का रिजल्ट सबसे पहले जनरेट हुआ, then second last, और यही बिहेवियर आप देख रहे हैं ये कहलाता है लीफो। तो इस तरीके से मैं सॉल्व कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं ये बता रहा था आप लोगों को कि दो केसेस लगे हुए, एक बेस केस है, बेस केस है ये वाला कि जैसे ही मेरे केस में एन की वैल्यू लेस देन वन हो जाए या इक्वल्स टू वन हो जाए तो मैं क्या कर दूंगा, इसको कर दूंगा वन, और सिंपली क्या रिटर्न हो जाएगा इस केस में, वन रिटर्न हो जाएगा। दोनों केस में मैं return value R E T V L return कर रहा हूँ। लेकिन अगर मेरी वैल्यू एन से ग्रेटर है तो आप देखें मैं बार बार क्या करता हूँ, फैक्टोरियल का फंक्शन दोबारा से कॉल करता हूँ। ठीक है, ये इटसेल्फ फैक्टोरियल का फंक्शन ही है और इसके अंदर बार बार फैक्टोरियल का फंक्शन कॉल हो रहा है विद अपडेटेड डेटा वैल्यू, और अपडेटेड डेटा वैल्यू क्या है, एन माइनस वन कर देता हूँ, यानी एन प्रीवियसली फाइव था तो अगली मरतबा फोर हो जाएगा, फिर अगली मरतबा थ्री हो जाएगा, फिर अगली मरतबा टू हो जाएगा। तो मैं हर मरतबा कॉपीज को कॉल कर रहा हूँ लेकिन डेटा वैल्यू चेंज करता जा रहा हूँ। ठीक है, तो ये फैक्टोरियल का एल्गोरिथम है, ऑलरेडी आप इससे फेमिलियर हैं, इंप्लीमेंट कर चुके हैं। फ्लो चार्ट में भी ये लिखा हुआ है, कंडीशन ट्रू होगी तो ये हो जाएगा, फॉल्स होगी तो ये हो जाएगा। ठीक है, फॉल्स के केस में ये हो जाएगा, ट्रू के केस में ये हो जाएगा। फ्लो चार्ट में भी एक्सप्लेन है, एल्गोरिथम में भी, कोड से आप इससे इसके अच्छे से फेमिलियर। हम क्या करना चाह रहे हैं यहाँ पे, इसको समझाने का पर्पस ये है कि हमें फाइंड आउट करनी है इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। तो आप लोगों से सवाल ये है कि इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बताएं। अच्छा, ये यहाँ पे जेनरिक फार्मूला लिखा हुआ है एन फैक्टोरियल का, यही होता है n multiply by n minus one multiply by n minus two so on one. तो कोई मुझे इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बता सकता है, इस पर्टिकुलर एल्गोरिथम की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी? गेस कर ले भले से, गेस ही करना पड़ेगा अभी, फिर मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगा कि क्या है और कैसे है। तो फिलहाल आप लोग अपना गेस कीजिए और मुझे बताइए इस एल्गोरिथम की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी। जी क्लास, एनीवन? क्लास कोई बताना चाहेगा? टाइम कॉम्प्लेक्सिटी गेस करना है सिर्फ, कोई इसमें मतलब इशू नहीं है। तंजील आप बताइए, सादिया आप कुछ गेस कर पा रही हैं यहाँ पर?
हम्म, नहीं, मुझे समझ में भी नहीं आया आपका आंसर। और चलें मैं आगे बढ़ता हूँ और आप लोगों को बता दूँ। ठीक है, तो एल्गोरिथम होपफुली समझ में आ गया होगा, ऑलरेडी आप इससे फेमिलियर हैं। आज हमें बात करनी है इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। तो अगर ध्यान दें, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जब भी मुझे फाइंड आउट करनी होती है, अच्छा एन माइनस वन, चलें देख लेते हैं आगे चल के कि क्या है, यही है या नहीं। अच्छा, जब भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी फाइंड आउट करनी पड़ती है हमें, तो हमें नंबर ऑफ ऑपरेशंस पता करने होते हैं ना हर स्टेप में। तो पहले हम इस एल्गोरिथम वाली स्लाइड पे फाइंड आउट कर लेते हैं कि नंबर ऑफ ऑपरेशंस कितने हैं। तो अगर ये बात की जाए, ठीक है, मैं रिटर्न वगैरह को अगर एक्सक्लूड कर दूं फिलहाल, और बात की जाए तो जब ये कंडीशन चेक होगी तो एक ऑपरेशन, ठीक है, अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो वन एंड टू, दो ऑपरेशन मजीद आए, यानी कंडीशन ट्रू होती है तो तीन ऑपरेशंस बनते हैं मेरे पास, और अगर कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो वन एंड इधर सिर्फ और सिर्फ है टू। तो कंडीशन ट्रू के केस में थ्री ऑपरेशंस आ रहे हैं और कंडीशन फॉल्स के केस में टू ऑपरेशंस आ रहे हैं, और प्लस जो भी इसके ऑपरेशन हो, इसके ऑपरेशन तो अभी हमारे लिए अननोन है, जब ये फंक्शन कॉल होगा तो इसका ऑपरेशन इसमें ऐड हो जाएंगे, तो three plus operation of this function आएंगे हमारे पास। जब भी ये कॉल होगी तो थ्री में ये वाले फंक्शन के जो भी ऑपरेशन है वो ऐड हो जाएंगे, और इस केस में सिंपली टू ही है तो मुझे कुछ ऐड करने की जरूरत नहीं। यानी बेस केस जब ट्रू हो जाएगा या रिटर्न इक्वल्स टू वन होगा तो टू ऑपरेशन है मेरे पास कह सकता हूँ मैं, और वैसे क्या है मेरे पास ऑपरेशन थ्री प्लस समथिंग आएंगे। अब वो समथिंग क्या है वो हमें फिगर आउट करना है, अगर वो पता लग जाए तो हम सिंप्लीफाई कर लें। रिटर्न को फिलहाल मैं अभी कंसिडर कर नहीं रहा हूँ, ठीक है, ऑपरेशन नहीं ले रहा, रिटर्न तो जस्ट एक रिटर्न है, लेकिन अगर आप और ज़्यादा डिटेल में चाहें तो इसको भी एक ऑपरेशन ले सकते हैं, ठीक है। तो थ्री प्लस समथिंग बनेगा अगर कंडीशन ट्रू होती है, और फॉल्स के केस में जस्ट टू है। तो अब हम यहाँ पे एग्जाम्पल से बात समझ लेते हैं। ये एक एग्जाम्पल है, यहाँ पर थ्री फैक्टोरियल के लिए सॉल्व हुई हुई है, ठीक है, थोड़ी लाइट है ए, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ बात समझा दूँ। यहाँ पे थ्री फैक्टोरियल के लिए सॉल्व हुई हुई है और देखें वैसे ही हो रहा है, पहले थ्री फैक्टोरियल कॉल हुआ, थ्री फैक्टोरियल में जाके कंडीशन चेक हुई कि एन की वैल्यू थ्री है, जाहिर सी बात है ग्रेटर देन वन है, तो मैंने अपना आंसर जो भी था उसके अंदर क्या कर दिया, three multiply by two factorial कर दिया, यानी एन माइनस वन। और इस केस में रिटर्न क्या हो जाएगा मेरे पास अगर हुआ, अभी तो खैर मैं रिटर्न पर नहीं जा रहा, फंक्शन दोबारा से कॉल हो गया तो मैं जंप करके इस जगह चले आऊँगा और अब इधर एन की वैल्यू टू चेक करूंगा, एन की वैल्यू टू चेक हुई है स्टिल ग्रेटर देन, तो फिर मैं दोबारा से ही ऑपरेशन परफॉर्म कर दूँ, यानी equals to factorial of n minus one, और factorial of n minus one call होगा तो मैं जंप करके यहाँ चले जाऊंगा और इस जगह जाके फाइनली मेरी एन की वैल्यू इक्वल्स टू वन हो जाएगी। तो उस केस में मेरा बेस केस रन होगा यानी इक्वल्स टू वन वाला, और उस केस में फिर मैं रिटर्न कर दूंगा ये आंसर। जब ये आंसर रिटर्न होगा तो ये इक्वेशन सिंप्लीफाई हो जाएगी, फिर ये आंसर रिटर्न होगा तो ये इक्वेशन सिंप्लीफाई हो जाएगी, फिर ये आंसर रिटर्न होगा तो ये इक्वेशन सिंप्लीफाई।
तो अगर इसको मैं सिंप्लीफाई करूँ तो इसमें ज़ाहिर सी बात है बेस केस नहीं है तो कितना ऑपरेशन है इफ़ की कंडीशन का वन और दो। तो तीन ऑपरेशन इसमें है plus operation of function of two इसमें भी तीन है फ़ंक्शन ऑफ़ टू और लास्ट वाले में सिर्फ़ और सिर्फ़ दो ऑपरेशन। तो इसमें अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूँ तो मेरे पास ये सिचुएशन आ रही है, यानी जब एन की वैल्यू थ्री रखी जाती है f of three equals to three plus function of two के जो भी ऑपरेशन है। तो जब एफ़ ऑफ़ टू की बात करता हूँ तो इसमें क्या होता है थ्री प्लस थ्री ऑपरेशन के लिए आ गया प्लस फ़ंक्शन ऑफ़ वन के जो भी ऑपरेशन हो। और अगर फ़ंक्शन ऑफ़ वन की बात करता हूँ तो इसमें सिर्फ़ और सिर्फ़ टू ही आ रहा है, ठीक है? ये तो फिक्स है क्योंकि इसमें दोबारा से कॉल नहीं हुई। तो इस तरीके से मैं इसको सिंप्लीफाई कर सकता हूँ। ये तो मैंने इस पर्टिकुलर एग्जांपल के लिए बताया जब फैक्टोरियल ऑफ़ थ्री है। लेकिन जब हम फैक्टोरियल ऑफ़ एन कर रहे होंगे, जैसे कि यहाँ हुआ हुआ फैक्टोरियल ऑफ़ एन तो इस फॉर्मूले को अगर मैं जनरलाइज करूँ तो मेरे पास फैक्टोरियल ऑफ़ एन क्या आएगा? Three plus factorial of n minus one. अगर फैक्टोरियल ऑफ़ एन माइनस की बात करूँ तो ये आएगा three plus factorial of n minus two. तो ये तो फिक्स हो गया ऑपरेशन के लिए। Factorial of n minus two की बात करूँ तो three plus n minus three and so on. आखिर में, आखिरकार कभी ना कभी एन की वैल्यू डिक्रीमेंट होते होते टू टू पर पहुँच जाएगी। तो f of two is three plus factorial of f minus one. और जब एन की वैल्यू फाइनली क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, तो उस वक्त मेरा रिज़ल्ट टू रह जाएगा। ठीक है, यानी फ़ंक्शन एन से लेकर वन तक चला तो टोटल कितनी दफा चल गया, वन से लेकर एन का मतलब है एन टाइम्स चल गया। ठीक है, और अगर एन टाइम्स चलने में मैं ध्यान दूँ तो एन टाइम्स में से हर मर्तबा ये थ्री का फैक्टर सब जगह आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है, सिर्फ़ एक जगह नहीं आ रहा। यानी मैं कह सकता हूँ कि अगर मेरा फ़ंक्शन जो है एन टाइम्स कॉल हुआ है तो थ्री वाली टर्म्स कितनी मरतबा अपेयर हुई है, थ्री वाली टर्म्स जो है आपकी अपेयर हो रही है एन माइनस वन टाइम। ठीक है, थ्री वाली terms n minus one time appear हो रही है। अगर मैं इसको रिवर्स सब्सटीट्यूट करूं, बिल्कुल वैसे ही एफ ऑफ़ वन को मैं यहाँ सब्सटीट्यूट कर दूंगा, दोबारा से बता देता हूँ मैं कहाँ सब्सटीट्यूट करने की बात कर रहा हूँ। ये एफ ऑफ़ वन वाली वैल्यू मैं अगर यहाँ सब्सटीट्यूट कर दूंगा तो ये सिंप्लीफाई होकर एफ ऑफ़ टू की वैल्यू बन जाएगी। एफ ऑफ़ टू की वैल्यू ऊपर सब्सटीट्यूट करूंगा, करते जाऊंगा, फाइनली ये वैल्यू आ जाएगी। इस वैल्यू को सब्सटीट्यूट करूंगा एफ ऑफ़ टू बन जाएगा, एफ ऑफ़ टू को यहाँ सब्सटीट्यूट करूंगा तो एफ ऑफ़ वन बन जाएगा, एफ ऑफ़ वन को यहाँ सब्सटीट्यूट करूंगा तो एफ ऑफ़ एन बन जाएगा। तो रिवर्स सब्सटीट्यूट अगर मैं करता हूँ तो थ्री वाला नंबर देखें तो कितनी दफा पेयर हुआ है, थ्री नंबर जो है मेरे पास एन माइनस वन टाइम आ रहा है। ठीक है, आप काउंट कर सकते हैं। थ्री जो है मेरे पास, इधर भी देखें अगर तीन मरतबा कॉल हुआ तो, तो तीन में से दो दफा मेरे पास थ्री आ रहा था। ठीक है, चार दफा कॉल होगा तो तीन दफा थ्री आएगा, पांच दफा कॉल होगा तो चार दफा थ्री आ जाएगा। तो एन टाइम कॉल होगा तो एन माइनस टाइम्स मेरे पास क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा।
और एक दफ़ा में सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा, आखिरी दफ़ा में क्या आ जाएगा मेरे पास टू। तो मेरी सिंप्लीफाइड इक्वेशन क्या होगी कि थ्री अपेयर होगा एन माइनस वन टाइम्स और प्लस एडिशनल टू आएगा मेरे पास लास्ट वाली आइट्रेशन के लिए, ये वाले के लिए, ये टू। तो इसको अगर मैं इक्वेशन को सिंप्लीफाई करता हूँ तो मेरी इक्वेशन ये हो जाती है, और then finally simplify करता हूँ तो थ्री एन माइनस वन और इसकी बिग ओ क्या बच जाती है फिर मेरे पास, अगर मैं कोफिशिएंट कांस्टेंट को ड्रॉप कर दूँ तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ रही है ओ ऑफ एन, जो कि लीनियर इन नेचर है। और अगर आप ध्यान दें तो ऐसा ही है, मेरा फंक्शन एक्चुअली लीनियरली ही बिहेव कर रहा है। और कैसे कह सकते हैं लीनियरली बिहेव कर रहा है, अगर आप यहाँ से ध्यान दें तो आपकी लाइन यूं जा रही है, देख रहे हैं, एक लाइन में ही जा रही है, स्ट्रेट लाइन है। इसी तरह लैडर बनती जा रही है, मैं एक डायरेक्शन में मूव कर रहा हूँ एक लाइन में। अब लाइन ऊपर से नीचे बना दें, नीचे से ऊपर से बना दें, कोई फर्क नहीं पड़ता, लाइन is a line. तो चूंकि मेरे फंक्शन का बिहेवियर देख भी रहे हैं कि आप लीनियर इन नेचर ही नजर आ रहा है ग्राफिकली भी, तो इसकी big O definitely O of N आनी ही चाहिए थी और ये बात प्रूव हो गई इसकी, हमने करके भी देखी कैलकुलेशन ओ ऑफ एन आई। तो इसकी time complexity O of N ही आएगी। फैक्टोरियल का फंक्शन चाहे आप Recursion से सॉल्व करें चाहे लूप से सॉल्व करें, दोनों केसेस में इसकी time complexity O of N ही आएगी। और ये बात हमने प्रूव कर दी, थोड़ी सी मैथमेटिक्स करते हुए रिवर्स सब्सटीट्यूशन करी रिवर्स ऑर्डर में, और इवेंचुअली हमें ये पता लगा कि रिजल्ट में सिंप्लीफाई करने पे सिर्फ और सिर्फ ओ ऑफ एन ही रह जाएगा। तो ये बात क्लियर है कि इसकी time complexity O of N किस तरह आई है। जी क्लास थोड़ा सा फीडबैक रिक्वायर्ड है, थोड़ी बहुत बात क्लियर है कि रिवर्स सब्सटीट्यूशन करता गया हूँ मैं। सबसे आखिरी वाला रिजल्ट पहले सॉल्व होगा, उसको मैं सेकंड लास्ट में पुट करूंगा, सेकंड लास्ट वाला फिर थर्ड लास्ट में पुट करूंगा और करता जाऊंगा। पुट करते करते इवेंचुअली मेरे पास सिर्फ नंबर्स रह जाएंगे और उन नंबर्स को जब मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो थ्री एन माइनस वन आएगा, और थ्री एन माइनस वन को जाहिर सी बात है जब मैं बिग ओ में कन्वर्ट करूंगा तो बिग ओ के रूल्स के तहत कांस्टेंट भी ड्रॉप हो जाएगा, कोफिशिएंट भी ड्रॉप हो जाएगा, तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ रह जाएगा ओ ऑफ एन। तो इस तरीके से टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है मेरे फैक्टोरियल की ओ ऑफ एन आ गई है। और जब मैं इसी एग्जाम्पल को लूप से ट्राई करूंगा तब भी आप देखेंगे इसकी time complexity of N आ जाएगी, लेकिन उसको सॉल्व करना रिलेटिवली आसान है क्योंकि लूप में हम आसानी से अंदाज़ा लगा पाते हैं कि कौन सा ऑपरेशन कितने टाइम्स हो रहा है। यहाँ पे ये अंदाज़ा नहीं हो रहा था, लेकिन हमने स्टेप बाय स्टेप करके ये देख लिया। ठीक है, तो मजीद टाइम इसमें नहीं लगाते, सेकंड एग्जाम्पल पे चलते हैं और उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी फाइंड आउट करते हैं। Recursion की एक और एग्जाम्पल आप लोगों ने की थी जो थी फिबोनाची सीरीज। ठीक है, तो फिबोनाची सीरीज की अगर बात कर लें तो थोड़ा सा रिकॉल करा देता हूँ। ये वो सीरीज़ है कि जिसमें टू इनिशियल नंबर आपके पास से गिवन होते हैं और फिर आप थर्ड नंबर जो है जनरेट करते हैं उन दोनों के सम से और फिर फोर्थ नंबर जनरेट करते हैं प्रीवियस टू नंबर्स के सम से, यानी थर्ड नंबर जनरेट होगा फ़र्स्ट और सेकंड से तो फोर्थ नंबर जनरेट होगा सेकंड एंड थर्ड से, फिफ्थ नंबर जनरेट होगा थर्ड एंड फोर्थ से एंड सो ऑन, ये सिलसिला चलता रहता है। तो ये चीज़ कहलाती है फिबोनाची सीरीज़, ठीक है। और इसकी एग्जांपल यहाँ लिखी हुई है कि अगर दो इनिशियल नंबर जो है मेरे पास वन और वन है तो थर्ड नंबर मेरे पास बनेगा two and then one plus one becomes two, one plus two becomes three, two plus three becomes five, three plus five becomes eight, five plus eight become thirteen and thirteen plus eight becomes twenty one and so on, ये सिलसिला चलता रहे, ठीक है। तो ये फिबोनाची की एग्जांपल भी आप लोग ऑलरेडी प्रोग्रामिंग के फंडामेंटल कोर्स में कवर कर चुके हैं। ये इसका एल्गोरिथम है कि अगर एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, ठीक है, ग्रेटर देन वन है तो मैं क्या करता हूँ, Fibonacci of n minus one, यानी एन का मतलब है प्रेजेंट नंबर को कैलकुलेट करना चाह रहा हूँ, अगर ये मेरा एन है, सपोज ये मेरा एन है, तो एन माइनस वन क्या होगा, थ्री हो जाएगा और एन माइनस टू हो जाएगा टू। तो कह रहे हैं कि अगर आपको एग्जिस्टिंग वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो एन माइनस वन को ऐड कर दें एन माइनस टू में, ठीक है। तो Fibonacci of n minus one plus Fibonacci of n minus two करूंगा तो मेरे पास अगला नंबर आ जाए। और इवेंचुअली जो है ये बेस केस के लिए कि अगर मेरे पास नंबर मैं इसमें देता हूँ सबसे बड़ा नंबर और फिर इवेंचुअली जाहिर सी बात है वन के इक्विवेलेंट आ जाता है तो बेस केस मीट हो जाता है और मेरा एल्गोरिथम स्टॉप हो जाता है। तो अगर ये कंडीशन फॉल्स होगी तो बेस केस पे आऊँगा, एल्गोरिथम स्टॉप, वरना ये सिलसिला ट्रू होगा तो ये करता रहेगा, ठीक है। ये इसका फ्लो चार्ट है, मजीद इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि हमें देखनी है इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। फिर से आपसे सवाल है, गेस कीजिए कि इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी। तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, गेस करें एंड let me know. Ji class, anyone? अच्छा, ओ ऑफ एन मेरे पास आंसर आया है, let's see, देखते हैं कि क्या ये सही आंसर है। तो फिबोनाची सीरीज के अगर हम ऑब्जर्व करें, अगर से मैं फिबोनाची ऑफ फाइव का फंक्शन कॉल करता हूँ तो फिबोनाची ऑफ फाइव का फंक्शन क्या होता है, फर्दर दो मरतबा फिबोनाची का फंक्शन कॉल करता है Fibonacci of four and Fibonacci of n minus two का मतलब है फिबोनाची ऑफ थ्री।
फिर जब फिबोनाची ऑफ फोर का फंक्शन दोबारा से कॉल होता है तो फिर ये एन माइनस वन के लिए कॉल करता है फिबोनाची ऑफ थ्री और एन माइनस टू के लिए कॉल करता है फिबोनाची ऑफ टू। इसी तरह फिबोनाची ऑफ थ्री भी फिबोनाची ऑफ टू और फिबोनाची ऑफ वन कॉल करता है। फिबोनाची ऑफ वन वाला तो स्टॉप हो जाता है यहाँ पर, लेकिन फिबोनाची ऑफ टू दोबारा से Fibonacci of one and Fibonacci of zero call कर दे। तो ये सिलसिला आप देख रहे हैं ब्रांचेस में ब्रेक हो रहा है, ठीक है। ये सिलसिला ब्रांचेस में ब्रेक हो रहा है क्योंकि फिबोनाची के फंक्शन जो एल्गोरिथम है, अगर आप दोबारा से ध्यान दें, मैं पीछे कर देता हूँ स्लाइड कि आप ध्यान दे सकें कि इसमें Fibonacci of n minus one और Fibonacci of n minus two होता है। तो एन माइनस वन मतलब कॉल होगा और एन माइनस टू की दफ़ा भी कॉल होगा, यानी हर आइटरेशन में ये दो दफ़ा कॉल हो रहा है। तो दो दफ़ा कॉल होने का मतलब है कि अगर इसकी मैं डायग्राम बनाना चाहूँ तो वो एक सिंपल सी लैडर की लाइन नहीं बन रही, बल्कि इस तरह का ट्री बन रहा है कि फिबोनाची फाइव ने कॉल किया फोर और थ्री को, ठीक है, फोर और थ्री के बाद फोर ने कॉल किया थ्री और टू को, फिर टू ने थ्री ने कॉल किया टू एंड वन को, और वन पे तो मैं स्टॉप हो जाऊंगा, लेकिन टू मजीद कॉल करता है वन और ज़ीरो को। इसी तरह जब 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 तक मेरा नंबर वन या वन से छोटा नहीं हो जाता तो मेरा ट्री आगे बढ़ता रहेगा। यहाँ देखें वन है, ज़ीरो है तो स्टॉप हो गया, यहाँ वन है तो स्टॉप हो गया। तो जब भी नंबर वन से बड़ा है तो मैं मजीद दो ब्रांचेज ऐड कर देता हूँ। तो अगर ये आप बिहेवियर देखें तो इसको कहना है, अगर एग्जामिन करें आप तो इसको देखने से पता लग रहा है ये एक बाइनरी ट्री जैसा है, ठीक है। बाइनरी ट्री का मतलब है हर आगे बढ़ते हैं तो दो ब्रांचेस निकलाते हैं, आगे बढ़ते हैं तो दो ब्रांचेस, ज़्यादा से ज़्यादा दो ब्रांचेस होंगी, उससे ज़्यादा नहीं है, तो इसलिए इसको बाइनरी ट्री कहा जा रहा है। लेकिन ये इनकम्प्लीट है क्योंकि नीचे देख जाते जाते इसका स्ट्रक्चर जो है इनकम्प्लीट सा हो गया। तो कह रहे हैं assume that number of operation at top level is one, और आप देख रहे हैं अज्यूम कर लेते हैं सिंपल कि ऑपरेशन एक है ऊपर, तो इधर ऑपरेशन एक है तो इस लेवल पे ऑपरेशन एक और एक दो हो गए, और इस वाले लेवल पे चेक करें तो डबल होके फोर हो गए, इस वाले लेवल पे चेक करें तो आठ हो गए, और नीचे वाले लेवल पे भी मैक्सिमम अगर जा सकते हैं तो वो सिक्सटीन। तो ये जो बिहेवियर है डबलिंग का, यानी हर स्टेप के बाद आपके नंबर ऑफ ऑपरेशन डबल हो रहे हैं। मैं कह रहा हूँ सपोज अगर फिबोनाची फाइव ने एक ऑपरेशन लिया है तो नीचे वाले स्टेप पे फोर भी एक लेगा, थ्री भी एक लेगा, तो दो हो गए। फिर उससे नीचे वाले स्टेप पे है तो थ्री टू टू वन, ये एक एक लेंगे तो चार हो जाएंगे। उससे नीचे आए तो two one one zero one zero, तो ये भी एक एक लें तो आठ हो जाएंगे और नीचे सिक्सटीन। तो ये जो बिहेवियर है, अगर आप लोग याद करें जब हम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाला टॉपिक कवर कर रहे थे तो आपको बताया गया था कि अगर आपके नंबर ऑफ ऑपरेशंस या नंबर ऑफ प्रोसेसिंग कह लें, या डेटा कह लें डबल हो रहा होता है, ठीक है, हाफ हो रहा होता है तो आपको पता है क्या आता है, हाफ में मैंने बताया था कि लॉग टू आ जाता है, लेकिन अगर डबल हो रहा होता है तो एंटी लॉग आता है, और डबल हो रहा है, डबल का मतलब है टू, तो उस केस में एंटी लॉग आएगा आपके पास इन पावर ऑफ टू। तो मैक्सिमम अगर आप इस ट्री के अंदर ब्रांचेस लगाना चाहें तो वो आ सकती हैं two to the power n minus one. Binary का फॉर्मूला है सिंपल सा कि अगर आपके पास एन बिट्स होती हैं तो आप बता देते हैं कि कितने पॉसिबल कॉम्बिनेशन आ सकते हैं, two to the power n minus one maximum number, maximum number की बात करूं, कॉम्बिनेशन तो इतने होंगे लेकिन नंबर कितने होते हैं माइनस वन। तो अगर आप इसको काउंट करें, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ, two to the power n minus one की बात दिखाना चाह रहा हूँ। तो अगर आप यहाँ बात करिए, इस लेवल पे बात करें तो इधर तो लेवल ज़ीरो है ऐसे, ठीक है, से ये लेवल ज़ीरो है तो two to the power zero is one. अगर आप इस लेवल की बात करें यहाँ तक की, ठीक है, तो यहाँ पे लेवल वन है। लेवल वन का मतलब है लेवल्स मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि आप लोग समझ जाएं लेवल किसे कह रहा हूँ मैं। लेवल ये है कि ये लेवल ज़ीरो है, ठीक है, ये लेवल वन है, ये लेवल टू है, ये लेवल थ्री है। तो अगर इन लेवल्स की बात करते हुए मैं चेक करूं तो इस लेवल पे अगर ये फॉर्मूला मैं देखता हूं तो इधर आ रहे हैं मेरे पास भाई, जब मैंने इस वाले लेवल पे चेक किया तो two to the power zero is one, इसमें मैक्सिमम वन आ सकते हैं। Two to the power one is two, इसमें मैक्सिमम टू आ सकते हैं नोड्स। इसकी बात कर लेते हैं, two to the power two is, इसमें मैक्सिमम फोर आ सकती हैं। इस पे two to the power three, इस पे मैक्सिमम एट आ सकती हैं। और इसकी बात करेंगे तो इसमें मैक्सिमम सिक्सटीन आती है, लेकिन फिलहाल चलें इसको यहीं तक। तो मैं ये कह रहा हूँ कि मैक्सिमम अगर मैं नोड्स काउंट करना चाहूँ और से मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक फिलहाल इसको ट्री को कंसिडर कर लेता हूँ, कहाँ से लेकर कहाँ तक, यहाँ से लेकर ऊपर तक। टोटल नोड्स काउंट करें आप कितनी आ रही हैं। टोटल नोड्स आ रही हैं इसमें सेवन, ठीक है, टोटल नोड्स आ रही हैं इसमें सेवन। तो सेवन जो है अगर मैं फॉर्मूला बनाना चाहूँ तो फॉर्मूला जो बनता है वो ये बनता है कि टू टू the power मेरे पास क्या है इधर, टू टू the power क्या है, कितने लेवल्स आ गए, लेवल है एक दो तीन, तीन लेवल्स हैं, two to the power three, तीन लेवल्स आ गए टोटल। और इसमें मैं माइनस वन कर दूं तो मेरे पास रिजल्ट आता है सेवन। तो इस तरीके से मैं कह रहा हूं कि मेरा फॉर्मूला क्या आ रहा है, two to the power three minus one. और अगर मैं ये वाली लेयर भी शामिल कर लेता हूँ इसमें, ठीक है, तो इसका मतलब अब कितने लेवल हो गए, one two three four, four level हो गए। तो अब मेरा फॉर्मूला चेंज हो जाएगा, वो हो जाएगा two to the power four minus one, और इसका रिजल्ट बनेगा मेरे पास फिफ्टीन। आप काउंट कर सकते हैं यहाँ तक, अगर मैं नोट्स गिनती करता हूँ तो टोटल फिफ्टीन बन रही है, एट प्लस सेवन is fifteen.
तो हेंस ये फॉर्मूला यहाँ से ड्राइव हुआ है, यानी एग्जांपल्स मैंने लिख के नहीं बताई कि two to the power three है फोर है, लेकिन आपको मैं यहाँ करके बता दिया। तो जनरलाइज फार्मूला क्या है? Two to the power n minus one. और ज़ाहिर सी बात है जब मैं इस पर पिगो निकालूंगा तो कोफिशिएंट कांस्टेंट में से जो हट सकेगा वो हट जाएगा और रह जाएगा मेरे पास सिर्फ और सिर्फ two to the power n. तो ये एंटी लॉग है बेस टू का, ठीक है। जब मेरे पास डबल हो रहा होता है तो मेरे पास एंटी लॉग आता है, जब रिड्यूस हो रहा होता है तो मेरे पास लॉग आता है। चूंकि यहाँ पे हमेशा डबल हो रहा था by the rate of two, ठीक है, डबल का मतलब ही टू है, ठीक है, बढ़ रहा है, ठीक है। थ्री टाइम्स भी बढ़ सकता था, अगर तीन ब्रांचेस निकल रही होती तो मैं three to the power n लिख देता, चार ब्रांचेस निकल रही होती तो मैं फोर टू the power लिख देता, लेकिन यहाँ पे सिर्फ डबल हो रही है, डबल का मतलब है दो बढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे two to the power n ही इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आई, ठीक है। तो इसको मज़ीद मेरे पास कुछ है नहीं बताने के लिए, तो अगर बात समझ में आ गई है तो ठीक है, लेकिन नहीं आई है तो आप लोग इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है इसको देख लीजिएगा, क्योंकि मुझे एक नए टॉपिक पे जाना है जो कि एक नई एग्जांपल है। ये है हमारे पास प्रीवियसली कवर्ड एग्जांपल और इनकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज मैंने आपको बता दी, ठीक है। एक हमारे पास न्यू एग्जांपल है और ये काफ़ी आसान सी एग्जांपल है और ये गेम है बेसिकली जो आप लोगों ने देखा होगा, हो सकता है खेला हो बचपन में। ये कहलाता है Tower of Hanoi का गेम है और इसके लिए मेरे पास एक एनिमेशन है, मैं रन कर देता हूँ, आप उसको देखें और साथ साथ मैं बताता भी जा रहा हूँ तो आप समझ जाएंगे कौन सी गेम की बात हो रही है। तो इस गेम में होता क्या है कि आपके पास तीन टावर या पैक्स होते हैं, ठीक है, और एबीसी से इनका नाम है। गोल क्या होता है कि आपको टावर ए से जो भी डिस्क्स हैं, ये डिस्क रखी हुई हैं यहाँ पे तीन है फिलहाल, डिस्क यहाँ पे शो हो रही हैं, तीन चार भी हो सकती हैं, दो भी हो सकती हैं, एक भी हो सकती है, पांच, कितनी भी हो सकती है, लेकिन टावर तीन ही रहेंगे, यानी एबीसी ही रहेंगे। तो गेम क्या है कि गेम में आपको करना ये होता है कि इसे अगर ए में सारी की सारी डिस्क मौजूद हैं लाइक this, इस तरीके से, तो आपको इनको मूव करके बिल्कुल इसी तरीके से पहुंचाना है टावर सी, या जिसे पैग लेबल सी कहा जा रहा है, वहां पहुंचाना है। लेकिन इस गेम के कुछ रूल्स हैं। रूल्स क्या कह रहे हैं कि जब आप ट्रांसफर करेंगे डिस्क को from source peg to the destination peg such that at any point of time आप किसी भी लार्जर डिस्क को प्लेस नहीं कर सकते स्मॉलर डिस्क के ऊपर, यानी छोटी डिस्क बड़ी पर आ सकती है, बड़ी वाली डिस्क को छोटी डिस्क पे नहीं रख सकते, ठीक है। और एक वक्त में सिर्फ आप एक डिस्क को मूव कर सकते हैं, ठीक है। एक वक्त में सिर्फ एक डिस्क मूव हो रही है, यानी एक स्टेप में एक डिस्क मूव होगी, दो डिस्क एक साथ उठा के नहीं रख सकते, तीन नहीं रख सकते। और उठा के रखने के बाद जो है आप यहाँ पे ए से सी पर मूव कर रहे हैं तो बी वाली जो जगह है उसको आप टेम्परेरी या ऑक्सिलरी टावर या पैक के तौर पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो रूल्स बड़े सिंपल हैं, एक वक्त में एक डिस्क मूव करनी है और इवेंचुअली सारे डिस्क को ए से सी पर पहुंचाना है, बी को आप यूज कर सकते हैं और एक वक्त में सिर्फ एक डिस्क ही मूव होगी। लेकिन आप स्टैक कर सकते हैं बड़ी डिस्क के ऊपर छोटी डिस्क को, लेकिन छोटी पे बड़ी करना अलाउ नहीं है।
ठीक है, तो ये प्रॉब्लम कहलाती है Tower of Hanoi. ठीक है, और अगर इसका मैं फंक्शन की बात करूँ तो इसका फंक्शन बड़ा सिंपल सा है कि इसमें मेरे पास चार पैरामीटर्स हैं। टावर नाम का फंक्शन है, टावर के चार पैरामीटर्स हैं। ए बी सी बेसिकली ये बता रहा है कि ये मेरे पास टावर्स हैं। इनिशियली ए बी सी ये बता रहा है ए सोर्स है, बी टेम्पररी है और सी क्या है मेरे पास आपका फाइनली जहाँ पे मुझे मूव करना है, और एन मेरी नंबर ऑफ डिस्क है। तो एन मेरी नंबर ऑफ डिस्क है, ए जहाँ पे इनिशियली प्लेस है, बी जहाँ पे टेम्पररी जाएंगी, सी फाइनली। ठीक है, ये पोजीशन मैटर करती है। पहली वाली पोजीशन हमेशा जो है इनिशियल की होती है और लास्ट वाली पोजीशन हमेशा फाइनल की होती है और बीच वाली मेरे पास टेम्परेरी। ए और बी के नाम आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन पोजीशन ये बताएगी कि पहली वाली हमेशा सोर्स है और लास्ट वाली हमेशा डेस्टिनेशन। ए बी सी की वैल्यू फिर कह रहा हूँ आगे पीछे हो सकती है और आगे चल के होंगी। तो फर्स्ट पोजीशन हमेशा जो होती है वो इनिशियल पैक की है और लास्ट वाली हमेशा फाइनल की है और बीच में आती है टेम्परेरी। ठीक हो गया। तो ये एल्गोरिथम है और अब हमें ये प्रॉब्लम को सॉल्व करना है एक एल्गोरिथम से। ठीक है, तो एल्गोरिथम इसका यहाँ पे गिवन है, मैं दिखा देता हूँ, ये लिखा हुआ है। ठीक है, और ये सारे स्टेप्स यहाँ पे एक एक करके बताए हुए हैं कि सबसे पहला स्टेप आप जो करेंगे वो ये होगा, दूसरा ये होगा, तीसरा ये होगा। तो पहला स्टेप कह रहे हैं कि अगर इनिशियली आपके पास ओरिजिनली भाई ऐसे मौजूद हैं, कैसे मौजूद हैं कि ये मौजूद हैं, इनिशियली अगर इस स्टेट में मौजूद हैं तो पहला स्टेप जो आप करेंगे वो ये करेंगे कि सबसे टॉप वाली डिस्क इसको मूव करके सी में ले जाएं। ठीक है, जब भी आप एक डिस्क को मूव कर रहे हैं तो सी में ले जाएं। उसके बाद क्या कह रहे हैं कि आप ये सेकंड वाली डिस्क बी में रखेंगे और फिर जाहिर सी बात है सी में से जो आपने पहले रखी थी उसे हटा के सेंटर में ले आएंगे और फिर फाइनली ये बड़ी वाली जो है मूव करके आप इधर ले जाएंगे। तो इस तरीके से सबसे बड़ी वाली सबसे पहले सी पर पहुंच गई। अब जाहिर सी बात है इसके बाद सेकंड जो है लार्जेस्ट वो ये वाली नीचे वाली इसको पहुंचाना है, तो ऊपर से पहले इसको हटा के ए पे मूव कर दिया और फिर ये बी से मूव करके मैं दोबारा सी पर ले गया और फिर फाइनली जो है मैंने ये सबसे छोटी वाली सी पे रख दी। तो ये नंबर ऑफ स्टेप्स कितना है मेरे पास, सेवन स्टेप्स में जो है मेरे पास ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। ठीक है, ईच एंड एवरी स्टेप्स की यहाँ पे इमेज दी हुई है कि पहले ये थी, फिर स्टेट ये आई, फिर ये स्टेट आई और एंड सो ऑन, फाइनली ये सॉल्व। तो इसके लिए जो एल्गोरिथम लिखा हुआ है बड़ा सिंपल सा है। कह रहे हैं कि अगर आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही डिस्क है, if n equals to one, तो आपने कुछ नहीं करना, उस डिस्क को डायरेक्टली मूव कर देना है ए से सी पर। ये मूवमेंट शो कर रहा है, ये ए से लेकर सी पर मूव कर देना। तो अगर आप ध्यान दें, अगर आपके पास एक ही डिस्क है, एक ही डिस्क से मुराद ये है कि मैं किस बात कर रहा हूँ इस वक्त, मैं ए की बात कर रहा हूँ। अगर ए पे मैं चेक करता हूँ ए की डिस्क मौजूद है, यानी ये वाली सिचुएशन, अगर ए पर एक ही डिस्क मौजूद है तो सिंपली मुझे क्या करना है, उस डिस्क को मूव कर देना है कहाँ पर, सी पर। तो ये स्टेप हो जाएगा, ये वाला देखें ये आ जाएगा इसका। अगर एक ही डिस्क है तो मुझे ये काम करना है। लेकिन अगर मेरे पास डिस्क एक से ज़्यादा है तो मुझे तीन स्टेप्स परफॉर्म करने हैं, ये तीन स्टेप्स लिखे हैं। और तीन स्टेप्स कैसे परफॉर्म करें, कह रहे हैं सबसे पहले तो आप कोशिश करें किसी तरीके से जो एन माइनस वन ऊपर जो इसके मौजूद हैं उनको किसी तरीके से ए से मूव करें और कहाँ ले जाएं, उनको बी पे पहुंचा दें किसी भी तरीके से। तो आप अगर देखें तो इधर अगर मैं इस सिचुएशन को देखता हूँ तो मेरे पास जो है ए पर जो है एन एक से ज़्यादा मौजूद है, तो कह रहे हैं इनमें से टॉप पे जितनी मौजूद है, यानी टॉप की अगर बात की जाए इसमें से कह रहे हैं टॉप टू, इनको किसी तरीके से मूव करके ना मैं बी पे ले आऊँ, यानी यहाँ से मैं इस स्टेज पर पहुंचा दूं यूजिंग सी। सी को मैं टेम्परेरी यहाँ पे यूज कर सकता हूँ। तो ए मैंने अब यहाँ पे सोर्स रख लिया, बी मेरी डेस्टिनेशन हो गया और सी को मैं टेम्परेरी यूज कर सकता हूँ, लेकिन नंबर ऑफ डिस्क मैंने एन माइनस वन मूव करनी, एन नहीं करना। देन जब मैं इस स्टेज पर आ जाऊंगा, यानी मैं ये काम अचीव कर लूंगा कि दो डिस्क यहाँ से मूव हो गए, तो अगला स्टेप सिंपली क्या होगा कि इस वाली को यहाँ से पिक करना है और यहाँ पर प्लेस कर देना है। तो ये देखें यहाँ से सिंपली मैंने क्या किया, एनथ, एनथ का मतलब है लास्ट वाली जो है इसको मैंने ए से मूव कर दिया सी पर। ठीक है, तो मैं इस स्टेज पे पहुंच गया हूँ। अब इस स्टेज पे अगर मैं पहुंच चुका हूँ तो अब मेरा गोल क्या है कि किसी तरीके से ये जो बी पर मौजूद हैं इनको मैं मूव करके कहाँ ले जाऊँ, सी पर, यानी बी मेरी सोर्स बन जाएगी, सी मेरा डेस्टिनेशन बन जाएगा और ए को मैं टेम्परेरी यूज कर सकता हूँ ताकि मैं ये अचीव कर लूँ। तो यहाँ पे देखें यही स्टेप हुआ हुआ है, बी मेरी सोर्स बन जाएगी इस केस में, सी मेरी डेस्टिनेशन है और ए को मैं टेम्परेरी यूज कर सकता हूँ और एन माइनस वन, जाहिर सी बात है जो रिमेनिंग है वो क्या है, एन माइनस वन, इनको मूव करना है। तो ये एल्गोरिथम बाज़ाहिर हो सकता है कि अंडरस्टैंड करना मुश्किल हो रहा हो, लेकिन इसमें एक पैटर्न है। ठीक है, आपसे मैं चाहूँगा कि उस पैटर्न को ऑब्जर्व करें और उस पैटर्न को मैं आपको बता भी देता हूँ। अगर वो बात आप ऑब्जर्व कर लें तो आप अगली स्लाइड्स मेरे साथ साथ सॉल्व कर पाएंगे। तो पैटर्न क्या है, पैटर्न बड़ा सिंपल सा है कि अगर आप देखें ये तो ठीक है ए से सी है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी क्या है ए से सी है, ये स्टेप तो याद हो गया हमें। एन माइनस वन का जब भी बात आती है तो आप देखें जब पहली दफा में तीन ब्रांचेस निकल रही हैं, एक दो तीन, तीन स्टेप्स में ब्रांचेस दो निकल रही हैं, तो मैं अगर इस वाले से कंपेयर करूं, ये मेरी ओरिजिनल स्टेट है और इस स्टेट को कंपेयर करता हूं तो आप बताएं क्या हुआ है। इनिशियली ए बी सी था, तो बाद में क्या हुआ, मैंने लास्ट टू को स्वैप कर दिया, यानी लास्ट टू वालों की लोकेशन को चेंज कर दिया। जो भी मेरे पास ओरिजिनल प्लेस है उसको मैंने उसमें लास्ट टू को इंटरचेंज कर दिया, यानी इधर वाला इधर चला गया और इधर वाला इधर आ गया, यही हुआ है। देखें तो ये ए बी सी अगर इनिशियली था तो पहली वाली कॉल में ए सी बी हो गया। इसी तरह जब मैं इसको कंपेयर करता हूँ इस वाले से। इनिशियली अगर ए बी सी था तो इसमें क्या हो गया, देखें फर्स्ट टू को मैंने स्वैप कर दिया, यानी इधर ही मैंने बी और ए की वैल्यू को इंटरचेंज कर दिया, सी अपनी जगह पे तो बस आपको ये याद रखना है कि जब मैं एल्स वाला केस एग्जीक्यूट करूंगा तो पहली मरतबा जब टावर का फंक्शन कॉल होगा तो ओरिजिनल जो भी स्टेट है उसमें लास्ट टू वालों की जगह स्वैप हो जाएगी, और जो सी वाला स्टेप है यानी बाद वाला उसमें फर्स्ट टू की जगह ओरिजिनल के रिस्पेक्ट से चेंज हो जाएगी। फिर कह रहा हूँ ओरिजिनल आपने देखना है, ओरिजिनल क्या है तो वो हम देख लेते हैं। थोड़ा सा टाइम कम है तो मैं आगे बढ़ जाता हूँ और एग्जाम्पल पे आ जाता हूँ। कंसिडर करें बिल्कुल यही एग्जाम्पल थ्री डिस्क वाली। थ्री डिस्क का मतलब है कि जब मैं फंक्शन कॉल करूंगा तो मेरा फंक्शन फोर का होगा तब भी ऐसे ही होगा, और वो आपको भी पता लग जाएगा कैसे। पहले थ्री वाला सॉल्व कर लेते हैं फिर फोर पे आते हैं। ठीक है, थ्री का केस है तो थ्री में जब फंक्शन कॉल होगा मेरे पास तो इनिशियली फंक्शन ऐसे होगा, टावर का फंक्शन कॉल होगा, ठीक है, तीन डिस्क होंगी और तीनों की तीनों डिस्क ए पर मौजूद होंगी, ठीक है, और मेरी प्लेसमेंट यही होगी ए बी सी। ठीक है, अब मैं एल्गोरिथम पे जाके चेक करूंगा तो मुझे पता लगेगा एन की वैल्यू जो है जाहिर सी बात है वन से बड़ी है, वन से बड़ी है तो इसका मतलब एल्स एग्जीक्यूट होगा। तो एल्स जब एग्जीक्यूट हो रहा था तो मुझे तीन स्टेप्स लिखने थे। तीन स्टेप्स क्या क्या थे? पहला स्टेप अगर आप ध्यान दें, याद हो आपको, तो क्या था कि मैंने एन की वैल्यू एन एक डिक्रीमेंट करनी है, यानी क्या हो जाएगा मेरे पास, मैं यहाँ पे लिख के बताता हूँ, कुछ इस तरीके का होगा, टी आ जाएगा ऐसे ही, और टी के अंदर एन माइनस वन करूंगा तो यहाँ पे आ जाएगा टू। ठीक है, और पहले वाले स्टेप में मैंने बताया था कि किसकी लोकेशन स्वैप होगी, लास्ट टू की, तो ए तो वैसे ही रहेगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरे पास, बी और सी अपनी जगह इंटरचेंज कर लेंगे, यहाँ सी आ जाएगा और यहाँ पर बी आ जाएगा। ठीक है, और फिर उसके बाद सेकंड स्टेप क्या था, सिंपली यहाँ से देखें पहले वाले को सी आखिरी वाले पे पहुंचाना है, तो दूसरा स्टेप सिंपली लिखा होगा मेरे पास ए से सी करते हैं, दूसरा स्टेप है ए से सी। तीसरा स्टेप क्या होगा, वही है टी लिखूंगा और यहाँ पे भी एन माइनस वन हो गया, टू हो जाएगा, और इस वाले को मुझे ओरिजिनल के रिस्पेक्ट से जो है शुरू के दो को इंटरचेंज करना। ओरिजिनल क्या है मेरे पास, ए बी है, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा बी कॉमा ए और सी अपनी जगह पे रहेगा, बी कॉमा ए और सी मेरा अपनी ही जगह पे रहेगा। तो ये तीन स्टेप्स निकलेंगे क्योंकि एल्स वाला केस ट्रू हो रहा है, इफ वाला फॉल्स। तो वेरीफाई कर लेते हैं कि ऐसे ही हुआ है। तो अच्छा मैं क्लियर भी कर देता हूँ, लेकिन पहले मैच कर लेता हूँ ऊपर वाला। देखें टू लिख दिया और पहले वाले स्टेप में क्या हुआ, ए सी बी, तो यहाँ पे भी लिखा हुआ ए सी बी। अगला स्टेप सिंपली ए से सी पर जाएगा, ए से सी पर चला गया। उसके बाद अगला स्टेप क्या है, टू बी ए सी, तो अगला स्टेप टू बी ए सी।
बात समझ में आई है? एक बार फिर देख लेते हैं। क्या किया मैंने? मैंने थ्री को डिक्रीमेंट करके कर दिया टू, ठीक है, और मैंने लास्ट टू को ओरिजिनल के रिस्पेक्ट से कर दिया इंटरचेंज, तो ये बी सी से हो गया सी। अगला स्टेप सिंपली क्या होता है कि मुझे एक डिस्क को मूव करना है ए से लेकर सी पर, यहाँ पर यानी इनिशियल से लेकर फाइनल पे, तो ये इनिशियल से लेकर फाइनल आ गया। फिर उसके बाद अगला स्टेप क्या होता है कि मैं थ्री को कर देता हूँ टू, वैसे ही, और यहाँ पे फिर जब मैं चेंज करता हूँ, इंटरचेंज करता हूँ फर्स्ट टू को, तो फर्स्ट टू को चेंज करूंगा तो ए बी से बी ए हो गया और सी वहीं का वहीं लिखा रहा, ठीक है। तो ये हो गया मेरा फर्स्ट स्टेप। अब जाहिर सी बात है कि रिकर्सिव कॉल है, रिकर्सिव कॉल का मतलब क्या है कि यहाँ पे फिर से Recursion का फंक्शन कॉल हो रहा है, यहाँ पे फिर से कॉल हो गया, लेकिन अब एन की वैल्यू टू है। इसके लिए अगर मैं देखता हूँ तो एन की वैल्यू डेफिनेटली वन नहीं है, तो यहाँ से भी तीन ब्रांचेस निकलेंगी, एक यहाँ निकलेगी, एक यहाँ आएगी और एक यहाँ आएगी। तो वो ब्रांचेस क्या होंगी आप बताना चाहेंगे मुझे? तो वो ब्रांचेस चलें एक स्टेप मैं बता देता हूँ फिर उसके बाद। तो वो ब्रांच में अगर देखा जाए तो टी की वैल्यू यहाँ पे है टू, टू को डिक्रीमेंट कर देंगे तो वो हो जाएगा वन, ठीक है। और क्या बताया था मैंने अभी आपको कि फर्स्ट स्टेप में क्या होगा कि आखिर की दो वैल्यू इंटरचेंज हो जाएंगी, तो आखिर की दो वैल्यू क्या इंटरचेंज हो जाएंगी? टी ए बी सी, बिल्कुल सही, ठीक है सादैन आपका जवाब सही है। तो इसका आंसर आ जाएगा T one A B C. तो इसको हम देख लेते हैं क्या यही आंसर आ रहा है, तो देखें T one A B C. दूसरा स्टेप क्या होगा? दूसरा स्टेप क्या बताया था मैंने, सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन पर बस एक एरो निकालना है। तो दूसरा स्टेप आएगा, सोर्स यहाँ पे ए है, डेस्टिनेशन बी है, तो सिंपली ए से बी आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप कौन बताएगा मुझे? जी क्लास थोड़ा सा पेस फास्ट कर लीजिए, क्लास टाइम ऑलमोस्ट अप हो गया है। तो तीसरा स्टेप में मैंने बताया था कि ओरिजिनल के रिस्पेक्ट से आपने शुरू के दो को इंटरचेंज करना और एन की वैल्यू डिक्रीमेंट करना। तो एन की वैल्यू डिक्रीमेंट होकर हो जाएगी वन, और शुरू के दो को अगर मैं इंटरचेंज कर दूंगा तो ये हो जाएगा सी ए बी, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन सी ए बी। तो वन सी ए बी को चेक कर लेते हैं कैसे ही है, वन सी ए बी वन। देखो इसमें ओरिजिनल को नहीं, इसको देखना है, ठीक है। सादेन आपने जो मिस्टेक की है वो मिस्टेक मैं बता देता हूँ। आपकी मिस्टेक ये है कि आपने इस वाले को चेक किया, इस वाले को चेक नहीं करना, आपने अपने वाले को चेक करना है जो कि ये वाला बॉक्स। तो इस वाले बॉक्स को चेक करें तो इसमें सी और ए को इंटरचेंज करना है, सही है। तो यही बात बस बताने की मिस्टेक नॉर्मली यही करते हैं कि हमेशा आप लोग कंपेयर इससे कराने लग जाते हैं, इससे कंपेयर नहीं कराना, ये सिर्फ फर्स्ट स्टेज में कंपेयर होगा, ठीक है। हर मरतबा अपने रिस्पेक्टिव स्टेज से कंपेयर कराएंगे।
तो ये हो गया हमारे पास यहाँ तक के स्टेप। और अगर फिर देखा जाए मजीद नीचे वाले स्टेप में भी टू लिखा हुआ है तो यहाँ से भी दो ब्रांचेस निकलेंगी। तो टू बी ए सी है, टू का हो जाएगा वन, यानी इसकी ब्रांच निकलेगी टी वन, और आखिर के दो इंटरचेंज करने तो हो जाएगा बी सी ए, तो ये हो जाएगा वन बी सी ए। और इसके बाद वाली ब्रांच बड़ी सिंपल सी है, उसमें कुछ नहीं करना होता, बस पहले वाले को तीसरे वाले पर मूव करवाना है सोर्स से डेस्टिनेशन। तो ये निकलेगी बी और सी के दरमियान एक एरो आ जाएगा, ये एरो आ गया। और फिर दोबारा से अगर बात करें तो अब मुझे शुरू के दो को इंटरचेंज करना है और एन को डिक्रीमेंट करना है, तो ये आ जाएगा टी वन, और शुरू के दो इंटरचेंज होंगे तो बी ए का क्या बन जाएगा, ए बी बन जाएगा और सी आ जाएगा, वन ए बी सी आ जाएगा। ठीक है, अब चूंकि इस स्टेज पे मेरी एन की वैल्यू वन हो चुकी है तो वन के केस में आपने देखा था कि मेरी तीन ब्रांचेस नहीं निकलती। सिंपली वन के केस में मैं क्या करता हूँ कि इस वाले को मूव करा देता हूँ इस वाले, तो यहाँ पे भी यही होगा, यहाँ पे भी वन है तो यहाँ पर भी यही होगा, यानी तीन स्टेप्स नहीं होंगे बल्कि सिर्फ एक ही स्टेप होगा, वो होगा सोर्स से डेस्टिनेशन, वो होगा सोर्स से डेस्टिनेशन। ठीक है, तो अगर आप देखें इसको तो वन ए बी सी है तो ये सिंपली ए से सी एक एरो आ जाएगा मेरे पास। बीच वाले स्टेप <clears throat> कॉल नहीं है तो उसमें कुछ नहीं आएगा। तीसरे स्टेप में क्या होगा, सी से बी आ जाएगा मेरे पास, फिर इसके बाद बी से ए आ जाएगा और देन फाइनली ए से सी आ जाएगा। तो ये मेरा वही ट्री डायग्राम बन गई है। मैंने थोड़ा सा हॉरिजॉन्टली बनाया, आप इसको वर्टिकली भी बना सकते हैं। ये बात समझ में आई कि किस तरीके से मैंने इस पे एल्गोरिथम अप्लाई किया। जब तक एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन थी तो तीन ब्रांचेस निकल रही थी, यानी एल्स का केस ट्रू हो रहा था, और जैसे ही एन की वैल्यू वन हुई तो मेरा एल्गोरिथम वाइंड अप होना शुरू हुआ और उसमें से एक एक ब्रांचेस निकली और इसमें मेरा आंसर आ चुका है। यानी वो जो स्टेप्स थे ना कि पहले मैं कौन से डिस्क को कहाँ मूव करूँ, वो इसमें आ चुका है। कैसे आ चुका है कि ये जो सारे स्टेप्स हैं, ये वाले, ये जो एरोज वाले हैं, ये हैं आपके एक्चुअल स्टेप्स, यानी ये आपका स्टेप है, ठीक है, ये एक आपका स्टेप है, ये भी आपका स्टेप है, ये रिजल्ट्स हैं, ये मूव्स हैं, यानी स्टेप्स कह लें या इसे मूव्स कह लें, इतने मूव्स में आपका सॉल्व हो गया। तो आप देखें डिस्क मैंने थ्री ली थी तो मेरे पास कितने मूव्स आ रहे हैं। मूव्स को अगर मैं काउंट करता हूँ तो टोटल मूव्स मेरे पास बन रहे हैं सेवन, और ये फॉर्मूला भी आप फिगर आउट कर सकते हैं कि सेवन कैसे बन रहा है थ्री पर, तो इसका फॉर्मूला भी वही है two to the power n minus one. अच्छा, सीक्वेंस ऑफ स्टेप इसमें मैटर करती है। आप मुझे बताइए सबसे पहला स्टेप इसमें कौन सा वाला है, मतलब मैं किसको वन कहूँ, किसको टू कहूँ, किसको थ्री कहूँ, किसको फोर।
चलें यहाँ पर भी मैं ही बता देता हूँ टाइम की कमी की वजह से कि जब मैं इसे सॉल्व कर रहा था तो ध्यान रहे कि ये स्टेप नंबर वन था, ये स्टेप नंबर टू था और ये स्टेप नंबर थ्री। तो इन प्रोग्रामिंग हमेशा पहला वाला स्टेप पहले एग्जीक्यूट होता है, फिर दूसरा होता है, फिर तीसरा। तो जब मैं पहले स्टेप पे गया तो ये कंप्लीट नहीं हुआ, इसने मजीद तीन स्टेप्स निकाले, इसने तीन स्टेप निकाले, वन टू थ्री। फिर जब मैं इस स्टेप पे गया तो इसने फिर कंप्लीट नहीं हुआ, इसने एक और स्टेप निकाला तो स्टेप निकला वन, फिर टू हुआ और फिर थ्री हुआ। तो अगर देखा जाए तो सबसे पहले जो मेरे पास स्टेप आया वो ये वाला आएगा, सीक्वेंस वाइज चेक कर रहा हूँ ऊपर से नीचे, फिर ये वाला स्टेप आएगा और फिर फाइनली इसका रिजल्ट ये स्टेप आएगा। तो यानी ये मेरा स्टेप नंबर वन बन गया, मूव नंबर वन, ये मेरा मूव नंबर टू बन गया और ये मेरा मूव नंबर थ्री बन गया। ठीक है, from in a sequence from top to bottom. और फिर जब ये तीनों स्टेप्स कंप्लीट हो गए तो मेरा ये स्टेप डन हो गया, ये स्टेप डन हो गया तो फिर मैं इस स्टेप पे आ गया, तो इसका मतलब है ये वाला मेरा स्टेप नंबर फोर बन गया। और फिर जब मैं इस पे आया हूँ तो इसके फिर वही तीन स्टेप्स निकले, वन टू थ्री। तो जब इसको मैंने सिंप्लीफाई किया तो सबसे पहले सॉल्व हुआ ये वाला, तो ये मेरा स्टेप नंबर फाइव बन गया, ये कंप्लीट हो गया, ये मेरा स्टेप नंबर फाइव बन गया। फिर उसके बाद ये कंप्लीट हुआ तो मैं यहाँ आया तो ये मेरा स्टेप नंबर सिक्स बन गया। स्टेप्स की सीक्वेंस मैटर करती है इसमें कि मैं सीक्वेंशियल प्रोग्रामिंग कर रहा हूँ तो इसमें सारे स्टेप्स बिल्कुल सीक्वेंस में परफॉर्म होंगे। पहले ऊपर वाली Recursion के फंक्शन के रिजल्ट्स आएंगे, फिर ये सेंटर वाला आएगा, फिर ये। तो step one two three four five six seven, step की सीक्वेंस ये है और ये स्टेप्स की सीक्वेंस मैंने यहाँ पे बिल्कुल इसी ऑर्डर में यहाँ लिख दी है। ये सीक्वेंस आ गई है, ठीक है। ए से सी पहले करना है, फिर ए से बी करना है, फिर सी से बी करना है, फिर ए से सी करना है, फिर बी से ए करना है, then B से सी करना है एंड then finally ए से सी करना है। तो ये स्टेप की सीक्वेंस भी सही होनी चाहिए, वरना आपका एंड रिजल्ट सही नहीं आएगा। तो आपको अगर ये टास्क एग्जाम में मिलता है कि इस तीन डिस्क के लिए सॉल्व करें तो आपको बिल्कुल इसी तरह फ्लो चार्ट बनाना है और फाइनली स्टेप्स की सीक्वेंस भी सही लिखनी है। अगर आपने सीक्वेंस नहीं दी या सीक्वेंस गलत दी तो आपके मार्क्स डिडक्ट होंगे, क्योंकि आपका रिजल्ट जनरेट उससे नहीं होगा, आपका एल्गोरिथम जो है सॉल्व नहीं करेगा। और यही काम अगर आपको फोर डिस्क के लिए कह दिया जाए तो बिल्कुल इसी तरह ट्री बनाएंगे, लेकिन वो थोड़ा सा बड़ा बन जाएगा, उसमें स्टेप्स ज़्यादा होंगे। फोर करेंगे तो definitely two to the power four minus one fifteen steps में सॉल्व होगा। फाइव डिस्क कर देंगे तो थर्टी वन स्टेप्स में सॉल्व होगा। सब कुछ यही एल्गोरिथम रहेगा, सिर्फ नंबर ऑफ डिस्क चेंज करते रहेंगे तो आपके स्टेप्स बढ़ते जाएंगे। ठीक है, तो हम तीन डिस्क, ये तीन टावर फिक्स रखेंगे, नंबर ऑफ डिस्क आप इसमें चेंज कर सकते हैं।
ठीक है, मैं कंक्लूड करता हूँ लेक्चर। तो इसकी जो है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आप चेक कर सकते हैं। अगर एन की वैल्यू वन रखूंगा तो two to the power one ही आएगी, टू रखूंगा तो तीन स्टेप्स में सॉल्व हो जाएगा, तीन रखा है तो हमने देखा सात स्टेप्स में सॉल्व हो गया। तो इसको अगर जनरलाइज करूं तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आती है two to the power n minus one. ठीक है, क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि ये भी ट्री बन रहा है और हर ट्री पे दो ब्रांचेस निकल रही हैं। फिर कह रहा हूँ दो ब्रांचेस हैं यहाँ पर, एक ये वाली ब्रांच है और ये वाली ब्रांच है। ये ब्रांच नहीं है, ये वाली चीज स्टेप है, इसमें फंक्शन दोबारा से कॉल नहीं हो रहा, इसमें कॉल हो रहा है। देखो टी दोबारा से कॉल हुआ, यहाँ पे भी टी दोबारा से कॉल, यहाँ पर टी नहीं है तो ये मेरा ब्रांच नहीं है, इसीलिए टू की पावर एन है। बाजार दिखने में तीन ब्रांचेस लग रही हैं लेकिन तीन नहीं है, फंक्शन कॉल सिर्फ दो में हो रही है तो दो ब्रांचेस। ठीक है, बिल्कुल वैसे फिबोनाची की तरह इसकी टू ब्रांचेस के ऐसे two to the power n time complexity आ गई। ठीक है, तो ये फोर डिस्क के लिए सॉल्व करना होगा तो बिल्कुल ऐसे ही होगा, स्टेप्स बढ़ जाएंगे और that's it. बाकी ये है कि कंफ्यूजन है तो इस लेक्चर को देख लीजिएगा या फिर क्यूरी कर लीजिएगा। लेक्चर का टाइम ओवर हो चुका है, दूसरा सेशन हो सकता है आप लोगों का, तो मैं लेक्चर को कर देता हूँ कंक्लूड। तो मेरी तरफ से लेक्चर में यही था, Recursion की समरी है, प्लस माइनसेस हैं, इसको रीड कर लीजिएगा। एडवांटेजेस हैं कुछ Recursion के तो कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, वो यहाँ मेंशन है। बेसिक बात वही है कि आपकी एग्जीक्यूशन थोड़ी सी स्लो हो जाती है और रिसोर्स भी ज़्यादा लेती है Recursion से, लेकिन बाज़ औक़ात हमारे पास कोई चारा नहीं होता क्योंकि यही एफिशिएंट सोल्यूशन होता है या ईजियर होता है, तो हम इसको प्रेफर करते हैं। ठीक है, that's it. तो आज का लेक्चर यहीं तक था। अगर आप लोगों को कोई क्यूरी है तो आप पूछ सकते हैं और नहीं है तो ये मैं लेक्चर कंक्लूड करता हूँ। तो ठीक है, फिर then मैं लेक्चर कंक्लूड करता हूँ। टिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।